आज की इस वीडियो में हिंदुस्तान पेपर, प्रभात खबर और दैनिक भास्कर तीनों पेपर का न्यूज़ दिखाएंगे कि मैट्रिक परीक्षा रिजल्ट और कॉपी जांच को लेकर के क्या न्यूज़ है। तो सभी मैट्रिक के छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी खबर है। इंतज़ार जो है अब ख़त्म हो गया है और जल्द ही मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट आएगा। इस वीडियो में आप जानेंगे कि मैट्रिक परीक्षा का जो रिजल्ट है वह कितने मई को आ रहा है, फाइनल तिथि को जानेंगे। यहाँ पर हम फाइनल तिथि को हम बताएंगे जो न्यूज़ में छपा है। उसके बाद मैट्रिक की कितनी कॉपियाँ बची हुई है उनको भी आप जानेंगे इस वीडियो में, और कितने दिन समय लगेंगे जांच करने में, तमाम बातों की जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। इस वीडियो को अपने 10 Whatsapp group में ज़रूर शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, Whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको वहां पर पेपर का कटिंग मिल जाए और वीडियो का लिंक भी मिल जाए। हिंदुस्तान पेपर का यह न्यूज़ है, आज के पेपर में छपा है, इनको हम जान लेते हैं। उसके बाद फिर हम प्रभात खबर के न्यूज़ को भी देखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि इंतज़ार खत्म, मैट्रिक के छात्रों का जल्द निकलेगा रिजल्ट। MatricResult फाइनल तिथि जानना है तो वीडियो को अंत तक देखना ही होगा। अंत में हम बताएंगे फाइनल तिथि। लंबे समय से इंतजार कर रहे मैट्रिक के छात्रों को जल्द ही रिजल्ट मिल जाएगा। दरअसल मैट्रिक की बची उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन अब शुरू हो जाएगा। इंटर की परीक्षा 3 फरवरी से 13 फरवरी तक हुई। इसके बाद उसका मूल्यांकन शुरू कर दिया गया और 24 मार्च को इंटर का रिजल्ट जो है कि जारी किया गया। देख सकते हैं कि 17 फरवरी से 24 फरवरी तक मैट्रिक की परीक्षा आयोजित की गई थी और इंटर की कॉपी के मूल्यांकन के बाद जो है मैट्रिक उत्तर पुस्तिकाओं का भी मूल्यांकन भी शुरू कर दिया गया था। लेकिन इसी बीच कोविड नाइन्टीन को लेकर लॉकडाउन कर दिया गया और मूल्यांकन का काम रोक दिया गया। आप लोग जानते ही हैं, इसी कारण मैट्रिक का रिजल्ट नहीं निकल सका। मैट्रिक के छात्रों को इस बात की चिंता सता रही है कि आखिर उनका रिजल्ट कैसा रहेगा। रिजल्ट को लेकर वह लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। अब मूल्यांकन का काम शुरू होने से रिजल्ट भी जल्दी आने के आसार हैं और मूल्यांकन केंद्रों पर कहीं पचास फीसदी उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन हो गया है तो कहीं 80 से 90 फीसदी तक उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन हो गया है। यानी कहीं एक दिन का काम बाकी है तो कहीं मूल्यांकन में 5 दिन और लगेंगे। सूत्रों के अनुसार सभी केंद्रों पर एक सप्ताह के अंदर मूल्यांकन का काम समाप्त हो जाएगा। सूत्रों ने अभी बताया कि मूल्यांकन के साथ अंकों को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के पोर्टल पर भी चढ़ाया जाएगा, जो सीधे रिजल्ट के रूप में तैयार होता जाता है। इसलिए मूल्यांकन का काम समाप्त पूरा होने के एक सप्ताह के अंदर ही घोषित किया जा सकता है। तो ये हिंदुस्तान पेपर का न्यूज है जो आज के पेपर में छपा है। अब हम आपको दिखाते हैं प्रभात खबर का न्यूज, उसका क्या न्यूज है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्रभात खबर का न्यूज़ है और प्रभात खबर की न्यूज़ में क्या है, मैट्रिक की कॉपियों की जांच आज से। यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिक कॉपियों की जांच आज से। मास्क पहनकर आने के निर्देश, स्क्रीनिंग भी होगी, जिला पदाधिकारी को लिखा गया पत्र। यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की मैट्रिक कॉपियों की जांच बुधवार से शुरू होगी। Bihar board ने 10 मई तक मूल्यांकन खत्म करने का लक्ष्य रखा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 10 मई तक जो है कि मूल्यांकन कार्य को खत्म करने का लक्ष्य रखा है। पटना में 12 मूल्यांकन केंद्र बनाए गए हैं। करीब डेढ़ लाख कॉपियों का मूल्यांकन पटना में बचा हुआ है। गौरतलब है कि लॉकडाउन में कॉपियों का मूल्यांकन कार्य 3 मई तक स्थगित था। अब फिर से मूल्यांकन शुरू हो जाएगा। कोविड नाइन्टीन के बचाव से संबंधित सभी सुरक्षा मानकों का पालन करते हुए मूल्यांकन शुरू होगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इससे संबंधित निर्देश सभी जिला, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला पदाधिकारी, क्षेत्रीय कार्यालय और सभी मूल्यांकन केंद्र निदेशकों को भेज दिया है। सभी मूल्यांकन केंद्रों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन होगा। सैनिटाइजर की व्यवस्था रहेगी। बिना मास्क केंद्र में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। मूल्यांकन केंद्रों में प्रवेश के पहले सभी शिक्षकों की स्क्रीनिंग की जाएगी। बुखार से पीड़ित कोई भी व्यक्ति मूल्यांकन केंद्र पर नहीं आएगा। अब देखिए जिला पदाधिकारी को जो पत्र लिखा गया है इसमें क्या है, मूल्यांकन केंद्र पर मूल्यांकन के लिए शिक्षक व अन्य कर्मी जो है निजी वाहन से आएंगे। इसके लिए जिला शिक्षा जिला पदाधिकारी से पास निर्गत करने के लिए उनसे अनुरोध किया जा रहा है। शिक्षकों को वाहनों के लिए पास उपलब्ध कराया जाएगा। हड़ताल से लौटने वाले शिक्षकों का भी योगदान मूल्यांकन के लिए लिया जाएगा। जिला पदाधिकारी से अनुरोध किया गया है कि मूल्यांकन केंद्रों पर स्वच्छ और कदाचार पूर्ण मूल्यांकन के लिए विधि व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए अपने स्तर से निर्देश दे। अगर किसी मूल्यांकन केंद्र को क्वारंटीन केंद्र बनाया गया है तो उसे अन्य जगहों पर स्थानांतरित करें या मूल्यांकन केंद्र को ही वहां से अलग कर दे। पटना डीओ ज्योति कुमार ने कहा कि सबसे बड़ी दिक्कत शिक्षकों के केंद्र पर आने की है। जिनके पास अपना वाहन नहीं है वे कैसे आएंगे। जो शिक्षक मूल्यांकन के लिए नहीं आएंगे उनके खिलाफ एक्शन लेने का नियम है और इस परिस्थिति में कैसे एक्शन लिया जाएगा। हालांकि हमने केंद्र निदेशकों से मूल्यांकन शुरू करने को लेकर चर्चा की है। तो ये आपको प्रभात खबर का न्यूज हो गया। अब हम आपको दैनिक भास्कर का न्यूज दिखाते हैं। तो ये है दैनिक भास्कर का न्यूज। यहाँ पर देख सकते हैं कि पटना में डेढ़ लाख कॉपियों की जांच बाकी। तो पटना में जो है डेढ़ लाख कॉपियों की जांच बाकी है और देख सकते हैं कि कॉपी की यहाँ पर संख्या दिया हुआ है, शिक्षकों की संख्या दिया है, अन्य जानकारी है, इससे पहले भी आप जान चुके हैं। अब आपको हम फाइनल तिथि दिखाते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Bihar board 12 मई को घोषित होगा मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट, यानी मैट्रिक परीक्षा का जो रिजल्ट है 12 मई को घोषित होगा। अब देखिए 10 मई तक मूल्यांकन का कार्य होगा और चूँकि यहाँ पर जो है मार्क प्रत्येक दिन कंप्यूटर में अपलोड किए जाते हैं तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को अपलोड तो करना नहीं होगा, वो केंद्र से ही काम हो जाता है। तो इसलिए एक से दो दिन में वेरिफिकेशन, अगर दो दिन भी वेरिफिकेशन के लिए लगता है, ग्यारह बारह को वेरिफिकेशन होता है, तो बारह मई के शाम में रिजल्ट जारी किया जाएगा।